जो कर दिया मेंने आपको लाओ को इसको मान के चलती है यह भी काफी बड़ा रोल-प्ले करती है तो अब जो नेच्ट चो प्रेपरेशन है एलके न का ही प्रेपरेशन हम लोग पढ़ रहे हैं तो एलकेन की जो नेक्स प्रेपरेशन है वह हमारे पास कॉलबे लेक्ट्रोलसिस के दुआरा हम लोग क्या करना होता है अच्छा यह दिखते हैं करते हैं इसको यह बेसिकली ना जो प्रेपरेशन नहीं बेटा जी यह फ्रॉम कार्बॉग्सलिक एसिट है इस उत्रों ना जैसे ऊपर हम लोगों ने इसको ऐसे लिखें लिखें फ्रॉम कार्बॉग्सलिक एस सब्सक्राइब थे ख्थर्ष्य से बनाने की थे से बनाने के दो में इसमें से जो फर्स्ट में आता हो हमारे पास आता दो कॉल ब्रेक्टॉलसिस में देखते हैं भी होता क्या है है इसमें हम सोडियम और पोटेशियम सौल्ट ऑफ कार्बोग्जिलिक एसरे लेंगे और सी ओ ओ एन ने या फिर तो क्या यूज रहें एंपर सो सॉडियम और पोर्ट सॉट ऑफ सोडियम और पोटेश्यम सॉल्ट उफ कार्बॉकशली एसट कि कार विच यह कंती हैं। sodium और potassium salt लेना है carboxylic acid का तो उसमें अगर हम उसका electrolysis करते हैं उसमें water डाल देंगे 2H2O water डाल देंगे साथ में क्या करेंगे electrolysis carried out कर देंगे electrolysis आपने 10 तक सुना होगा भी electricity pass करते हम लोग electrolysis करेंगे और जब electrolysis करेंगे तो हमारे पास products बन जाएंगे तो जो products बनेगा वो क्या बनेगा एक प्रड़क्ट बनेगा और इसके दो मोल्स होते हैं अब मेरे को यह बात तो clear है भी यह जो मैंने reactions लिए बच्चों का दिमाग साउड़ गया सरी हुआ कैसे यह समझ तो कुछ नहीं आया समझ कैसे आगा अभी जब मैंने समझाए ही नहीं है मैंने तो जब तो देखते हैं अब हुआ क्या इसके अंदर ठीक है करें स्टाड माइडियर बड़े आसानी से करना है पांच में लगेंगे इसके बाद काफी कोशन आपको करने के लिए मैं दे दूंगा इसके तो देखिए इसमें होता क्या है इलेक्रोलोजिस कैसे करते होते हैं तो अब इसकी डिटेश Авए mio को क्या किए जाते हैं वह सबच लेते क्रिश्यां आप लोगने मैं तैंट क्लास में लगाना है 10 कょंटेंट में अदर हम लोग 22 nearby लूप अ को लिए ती और दो गलोता है जिसके उपर चार्च होता तक है थोड़ जिसके उपर चार्ज होता है नेगेटिव ठीक है और जिस यहां पर इलेक्ट्रोलाइट लिया जाता है इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है जिसका हम लोगोंने ठीकर अब क्या था आपको जब आइनिक एकिलिब्रम पढ़ाया था तब मैंने क्या बोला था जो और सी ओ और एन ने होगा बेटा जी जो इलेक्ट्रोलाइट है यह क्या करेगा यह वाटर में जाके बेटा आइंस में तोट जाएगा और सी ओ और ने पॉजिटिव बना वाटर में जाके इस में तूट गिया है अब यह जो और होते हैं आप यह नोट के ओपर शम्माइब तो यह जो ने कि तरफ जाता है तो एक नोट के ऊपर प्रसेस होता है ऑक्सिडेशन ओक्सिडेशन ञा seg Pakistan को फॉन से तरफ कौन चाहिएगा नेगेटिव कॊन है लिए और ची डॉट पर सांव कि और यहां और नेगेटिव यह जाएगा इसके पास suspended और से एक Reno डिया हुए कि क्या करेगा एक एक को वहां पर लूस कर देगा और किसमें कनवर्ट हो जाएगा कनवर्ट हो जाएगा आर सी डबल बॉन्ड ओ ओ रैडिकल है ठीक है ऑक्सिन में से एक लेक्ट्रॉन चला गए अपने पास यह स्टेप समझागे सबको इसमें किसी को कोई गंफ्यूजन तो जाएगा अब यह जो स्पीशिस बन गी बिटा यह अंस्टेबल होता है कि क्यों है देखो इसमें क्या होता है इसमें न यह वाला बॉंड ना बिल्कु से टोट जाते हैं तो यहां से सुनना भी बहुत इंपॉर्टन पॉइंट है जब यह बनाना तो यह जो कार्बन और ऑ सू. ऐधेस बना लेंगे अगयर निकल गया तो बाहर चलागा जब ऑस बाहर चला गया आशन संजा गया क्लियर बन गया तो एंस्टेबल होता है अगर इसको स्क्वेर ब्रेकेट में लिखा जाते तो टू आरेडिकल का मतलब क्या हो गया विद्ध दोनों आरेडिकल आपको बना लेंगे और किसका का formation हो जाएगा एलके इनका formation बोले बात समझाई मैंने क्या किया कि सोचो सभी अधर के उपर क्लियर सबको ओके राइट वेरी गॉट कि इसमें बहुत सिंपल साथ फिनॉमिनन मेंने किया यहां पर आर सी ओ नेगटिव था तो वह न और पर उसने अपना एक इलेक्ट्रों दिया एक इलेक्ट्रों देखे वेटा वो न्यूट्रल हो गया अपने पास को कि ऑक्सन के पास पुद के छे एलेक्ट्रों आगे बांट तो अगर बांड ब्ल्कु से टोटेगा तो कार्बन के पास एक और इलेक्ट्रों आएगा यह वाले कार्बन के पास और के पास और इलेक्ट्रों आ गया तो कार्बन-क यह चैर में और आपस होजाएगा ओंठ अब आता है के फोटी फिर के फोट यह अगर बात करें तो के फोटी होगा रिदूक्षण और पे क्या होगा तो यहhigh सत्ता हुद विजो हमारे पास हाँ आप ऐसा कर सकते हैं जो वाटर लिया हम लोगों ने वाटर को तोड़ दो बिटा इसके अंदर एच पॉजिटिव एंड ओएच नेगटिव के अंदर वाटर को तोड़ दो H Positive and OH Negative में तोड़ दी है ओके राइट है ठीक है अब क्या होगा देखो तो क्या थोड़ कौण सा चार्ज होता है नेगीटिव चार्ज होता है नेगीटिव के साथ कौन जाएगा Positive कौन एच पाौज़िटीव जाएगा है पासीडिव एक instruction लेगा इसमें हो जाएगा है में अगर tragic जाएंगे वह टूइलेक्ट्रों स किसमें कंवर्ड हो जाएगा है तो तो प्र टेंबन रहा है बेटर कहोड़ पर तो बिपॉजwr एचटों यह कैत होड़ स्टार्ट किया था मैं हाइलाइट कर रहा हूं इस पर ध्यान दीजिएगा एक तो यह समझ आ गया और क्या बन गया एच टू भी बन चुका है क्या रहे गया इसको सोच रहे हैं हम लोग कोई सोचने वाली बात ही नहीं बड़ा सिम्पल ट्रीका को देखो आपके पास अभी स्लूशन में क्या प्रेजेट हैं जो अपना मिक्षर पढ़ा हुए उसके अंदर क्या बचा हुए मिक्षर के अंदर हमारे पास अगर इन से लूशन मैं बात करूं तो इन सलूशन हमारे पास एक पॉजटिव पढ़ा हमारे पास न एपने पास अब अपने पॉशं कर रही है सब्सक्राइब कर दिया अब इसका डिरेक्ट अप्रोच लगाना है डिरेक्ट अप्रोच कैसे करना मैं यहां पर पांच मिट के अंदर पांच एक्जांपल करवा रहा हूं अब भी समय को आगया को लिए सेब्सक्राइब के ने हो है कि इसकी क्यों कॉल वेक्ट ऐस कोल्भ एक्रोलिश सिश्ट अपर्दम थर्ड में थार्ड के अंदर हम लोगोंने यह लिए अंधर टू कि इसके गॉलब एलेक्टरावस करनी है को अंदर क्या किया सीज़ टू सीओ और सिंगल बॉंड सीच टू सीओ और इसकी ऑल बेलेक्टरावश करनी है यह और गैनिक पढ़ने का तरीका होता है आपके दिमाग में डाल्च हो भी कैसे करना ऑफ चीज़ों के बारे में यहां प बनाना क्या बनेगा पॉल्वए लेक्राव से तो क्या करेंगे बोलो ओव शॉटकर ट्रिक क्या था मैकनिजम पर काम करो है यह जो जिसके साथ यह सीओ ने लगा ओता यह सारह का सारह गर्ब निकल जाता है और यह जो एलकायल होता है इसके आप रेडिकल बन जाता पड़े ही से लिखा होगे अपने पास यह क्लिर चाहिएंके तो और किया कि तक आरेंडेंग्म से तो न ला डिया जोड़ बनेगा ये वाला major निकल जाएगा और इसके ऊपर रैडिकल आ जाएगा तो अगर ऐसे दो माली उसको जोड दोगे तो पूरे का पूरा पाट निकल जाएगा ऐसे दो मॉलिकूल कर जाएंगे तो हैग्जेन बन जाएगा कि अब यहां पर देखो यह क्या होग इंट्रा आइक्षिन होगी इसमें एक ही मॉलीकूल के अंदर दो तो यहां पर रेडिकल बनेगा यहां पर रेडिकल बनेगा तो यह दोनों रेडिकल आपस में कंबाइन करके डबल बॉंड यहां पर एक बना लेंगे अपने पास क्या बन जाएगा इसके द्वारा देखो थिक है क्या करों यहां रेडिकल यहां वाले कारवन के उपर रेडिकल यह दोनों रेडिकल आपस में बना लेगे तो 1,2,3,4,5 तो 5 मेंब्ट के बन जाएगे कि अपने पास एक साइक्लिक रिंग बन जाएंगे राइट एवरीवन बोले विटा फॉल्व एलेक्टरॉसिस ड़न है सबको क्या पूछना इसमें क्या नहीं बता लगा उसके बाद में कंपांट बनता है वो निसमें आरा कैसे दोनों रेडिकल को जोड़ो ना बेटा ऐसे दो रेडिकल को जोड़ोगे तो यही बनेगा ना बेटा थोड़ा था सोचा करो यह सब्सक्राइब तो अपने पास कॉल बेटा कि पानेगा वो तो हर्शित बनेगा वो तो साइट पटक्ट है ना में पटक्ट हम लोगों अब इसमें लिखो नोट बना के लिखो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके अंदर इसके द्वारा भी सी एच फॉर कांट प्रिपेर्ट इसके द्वारा भी सी एच फॉर कैंनोट बी प्रिपेर्ट इसके ना यह तो सबको पता ही है मिनिमम्म दो कार्बन जुडेंगे आपस में ठीक है तो इसकी विश्चिस में इसकी एप से बेटा इस ट्रीके में क्या करना आता है जहां पर डी का मतलब होता है रिमोबल का मतलब होता है कार्बन डायक्साइट तो कार्बोक्सलीक अगर हम कार्बन डायक्साइट को रिमूब कर देंगे तब हमारे पास अलकेन बन जाएगा करना क्या होता है सुडियम साल्ट ऑफ एस्ट ले लो कोई भी ठीक है तो जस्ट यह टेंथ फोली रेक्शन ने बेट आपको पता होगा सोडियम साल्ट ऑफ एस्ट हम लोगों ने हम लोग बोलते हैं सोडा लाइन कि यह बन गया सूडा लेम बन गया चीक्स क्विशन आपकर समय कंबाइम करेंगे तो क्या बनेगा कैसे बनेगा यह पूरे के पूरे को बहर निकालता तेंशा तो क्या निकल गया Bayam किसका फोर्मेशन हो गया का किन का फोर्मेशन हो गया है ठीक है किसको भूले बोलते हैंड ंडिर तो जो एक जो ता है यह तो जब जो कार्बोग्स्लिक का डी कार्बॉक्स एलेशोन होता है वो फ्रैंटिज में होता है एंड्र के साथ किसको युच क зм rise दो react चलिए वेरिगुड एब नेक्स बात करते हैं chemical properties के बारे में chemical properties है और एलके अज Kollege थे पूनद के कैमिकल प्रॉपरिटिस ऑफ एलक आपने एलकेन की केमिकल प्रॉपर्टिस के बारे में पढ़ना है। का मतलब है replacement एक की जगा दूसरे का आना अब मालू को कोई भी ऐलकेन है मेरे पास मालू CH4 है अब CH4 के साथ अगर मैंने A को react करना है तो मेरे पास जरूरी होगा ना क्योंकि एलकेन में तो क्या बेटा अल्री कार्बन के साथ चारबॉंड बने हुए अगर एने कार्बन के सब्सेटिश्टिशन पॉसीबल है तो मैं यहां यहां पर लिख रहा हूं अल्केन के अंदर अंडर कोष ऑफ्री रैडिकल सब्सेटिशन डेक्शन लाइप और वो सब्सेटिश्टिशन है वह हमारे पास फृटिकल इंटरमीडिटिक त्रू होती है ऑप अब देखे कैसे ह होतए है देखते हैं so substitutions के अंदर substitutions के अंदर ही टा हम स्टड़ि कर रहे हैं तो first subtitle nazis हमारे पास आती है हम जरोगेनेशन your first sports distribution in that is called halogenation yeah है Page जेयुद में होता है परेश्शन भी हेलोगन रीएक्शन में होता क्या है अगर सी एलटू के साथ करवा रहा हूं तो यह मेरे पास क्लोरीनेशन अगर चलोरीशन होगा तो क्लोरीनेशन होगा साथ कराऊंगा तो ब्रॉमिनेशन होगा करवाना किसी भी हैलोजन के साथ तो मैंने यहां पर मिथेन लिया उसको सी ल्टू से रियट करवा दिया इन दाप्रेंश ओफ अब मालो अगर मेरे पास क्लोरिनेशन एकसेस में इसमें एकसेस में बहुत ज्यादा मांड में पढ़ा हो तो क्या होगा सोचके देखो यह जो सी एच फोर जब सी एल टू से कंबाइन करेगा तो एचल बाहर निकल जाएगा और हमारे पास क्या बन जाएगा सियर्ण बन यह बनग होगा सेट्री अकशन हो रही क्या हो रही है को सीयाल है वो सब्सिच्चूट कर रहा है अब यह बन गया अगर पहले वाला प्रड़क्ट बना अगर यह दोबारा सी एल टू से कंबाइन करेगा इंदा प्रेंस और सॉनलाइट अब क्या पॉसिबिल्टी इसमें से दुबारा से एच निकल जाए तो क्या प्रड़क्ट बन जाएगा बेटा सी एल टू से कंबाइन करें इंदड़ प्रेंस ओ सॉनलाइट तो क्या हो जाएगा अगर इसमें से दुबारा से एक्ष सील पैसल के अंदर सी एल टू प्रेजन्स होगा सी एल टू सॉनलाइट के प्रेंस में इससे भी कंबाइन करेगा तो यहां से अगें एक निकल सकता है तो फाइनल प्रेक्ट बन जाएगा सी एक बन रहे हैं इसका मतलब अगर हम देखें तो हमारे पास एक बनेगा के मिक्शिर ऑ प्रड़क्स बनेंगे है क्लियर बेटा जी यह बताओ यह समझाई मिक्शर ऑफ प्रड़क्ट्स अप्टेट मिक्शिर ऑफ प्रड़क्ट्स अप्टेट राइडियर ओके वेरी गुट अब हमारे पास क्या है है अगर मैं इस यह फोर प्रड़क्स सिंव करो अगर सी एज फोर जादा माउंड में झाथ और सीएल कम माउंड में है तो जो सीएज फोर होगा ना वह जादे सील्टू कम में तो पॉसिबिल्टी यह यह वे के मिथायल क्लॉराइडी बन पाए ना तो जितना भी सीएल तो जो मिथेन हैं वहां से एच निकल के लग जाएगा और जो मिथाइल क्लॉराइट है वह हमारे पास अकेला मेजर पड़क्त बना वह आगे फर्दर सी एल्टू से कंबाइन कर सकता है तो वह अनकंट्रोल ट्रेक्शन हमारे पास हो जाती है मैं अब आती है रियरद्टिविटी ऑफ है अगर हम यहां यहां पर हैंक एक्टि यह संचिकी बात aquesta sipода तो अ कि एक्टिविटी के टियुटी है जो फ्लोरुइलेशन होते है बेटार हाइं लीए एक्सप्लोजीव होती है तो एक्स्प्लो जीव होती है जिसके वैसे सिर्वार्ण इसके नॉर्मल छ térिंशनore जाथि तभी अप्लोग अपोन की नॉर्मल रेक्षिंश को बेना आप लोग देखो गuateव या तो लौर किया जाता है और आउदिटिनेशन के वेटब वेरी दॉओ बहुत ज़्यादा स्लों होती है क्यों क्योंकि एक्ष्ण डिवर्सिबल क्यों क्यों कि विए ठीक है आप देखो कैसी यह यहां तक यहां पर की important पॉंक लिख़ो आयोदी नेशनी से इस्केरिड आउट और इन देप्रेसन्स ओफ स्ट्रांग अक्रादाइस इन्ट इंट्र प्रेसंस ओफ्स्रांग आक्सरादाइसंग एजेंट और नियुक्त लुट्रांग और टाइस इंट का मतलब के है जैसे मालों मिरे पास मिध्थेन है और यहां पर मैंने आयोडीन से एक्ष्ट करवा दिया तो क्या बनेगा सीएस्टी आई प्लस है प्लाइज कि अब कासियत के है वह जो आयोडीनेशन एक्षन यह रिवर्सिपल कि अगर रिवर्सिबल है फिर तो दिक्कत है क्यों क्योंकि हम तो इस बनाना चाहते हैं और जो प्रड़क्ट बन रहा वो रेक्शन वापिस जा रही है इसके लिए जो आयोडिनेशन होता है ना इसको स्टॉंग ऑक्सडाइजिंग एजेंट के प्रेंसिप में किया जाता है दिन ज्या फिर यह इसी गोट्सक्राइशन ऑच्ट फिर यह उसका में कंसरन क्या होता है जैसे आप लोग ने चैनल को यूज किया वह क्या करेगा यह एक्ट्रेंच अच्छा-इंट-बन रहन दो यह यहँसे स्टेशन-टॉन है एक चैनल तरी में नाइटोन का प्लस ताइब तो एक चाहीजिए इजन्ट होता है यह क्या करता है आई नेगटीव को तो अक्षडाइस करके आई टू में ले जाता है आई टू में और फूजिशन हो जाएगा और खुद क्या जाएगा रिडियूस करके एच्टो प्लस क् कैसे हो रहे हैं कैसे पता है नाइट्रोजन प्लस फाइव देसमें किसमें प्लस फूर में और जो आयूडीन यह वह एक्षाई को क्या करता रहा है और जैसे अच्छाई कुछ होता है कि खतम हो रहे हैं अगर एच्छा ही खतम हो रहा है तो रेक्शन बेटा बैक्वर्ड नहीं जाएगी नहीं तो बैक्वर्ड नहीं जा पाएगी तो जिससे क्या और रेक्शन से क्या करें करेगा यह से कंबाइन करें और यह उसमें ले जाते हैं और एक्शन की कि रिवर्सिबिल्टी को रोग देते हैं अब इसका जो मेकनिजम में पहले स्लेवस में सब्सक्राइब प्लस के अंदर आपको इसका मेकनिजम करवाया जाएगा तो यह रेक्शन थी हमारे पास बेटाजी हेलोगी नेशन ठीक है अब आता है नाइट्रेशन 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 में जैसे मालों आपने कोई ले लिया यह एलकें था इसको हम लोग रियाट करवाएंगे एचनो 3 के साथ अब आप ऐसे लिख लो ओएचनो 2 वेचनो 2 इस तरीके से लिखके रख लो अब क्या होगा एलकें का एच निकलेगा इसका और निकल शुबसिशशन नहीं होगा तो क्या पर्टक बनेगा CST के साथ कौन सो ग्रूप लग जाएगा अन्युट ग्रूप लग अटो निकल चाएगा थो नाइट्रोग्रुप का लगना डाट्रेशन इस और आपकें अब नेक्स्ट्रण का लगना गूलते थिए है लोगने सब्सक्राइब करते हैं अगर आपके पास कोई भी एलकेन है हम उसको करते हैं और हीट करते हैं हाई टेमपरेचर देना पड़ता है जब भी एलकेन की रेक्शन को करना है सब्सक्राइब को कैसे लिख सकती है ओएच एसो थी एच अब यहां से निकलेगा है यहां से निकल जाएगा ओएच तो वाटर निकल गया माईडियर तो क्या बन गया सी एस्ट्री एच लग गया तो बन गए मिधेन सलफोनिक एसिट इल्सलफोनिक एस तो जब आप एस्ट्री स्ट्री किया है और थर्ड हम लोगों ने स्ट्री इस अ आपट्री और निकए यह free radical mechanism के थू होती है ठीक है free radical के थूँ चलो तो सब्सेटिशन तो complete होगी अब सेकेंड रेक्शन रहते हैं सेकेंड टाइप आप आफ एक्शन जो एलकें के अंदर पॉसिबल अबिदाज है वह हमारे पास सेकेंड टाइप एक्शन जो पॉबल होंगी वह रेक्शन है हमारे पास combustion रेक्शन से हैं combustion रेक्शन के क्या करना है कोई भी हाइड्रो कार्बन आ जाए मालों कोई भी अलकें है उसको अगर हम लोग की प्रेजंस में हीट करेंगे combustion का मतलब होता है जलाना दुनिया को जो मर्जी हाइड्रो कार्बन आ जाए अगर आप उसको oxygen की प्रेजंस में बर्न करोगे तब हमारे पास जो final product बनेगा हमेशन जो प्रड़क्ट बनेगा वो बनेगा स्क्राइब किसी बीलकें की combustion से जो प्रड़क्ट बनता है वो क्या बनता अपने पास सी ओडू प्लस वाटर जीसे मालो मिधेन अपने पास ठीक है तो अगर मैं पास मालो सी फॉर एच टैन है यह बीलकें है इसको की प्रेंसिप में हीट करूंगा तो क्या बनेगा सी ओटू प्लस वाटर बनेंगा जो मर्जी एलकें आजए उसके कमबमेशन से यहां यहां पर फाइफ आँसे कितने के कटने होगे टू एट प्लस फाईव कितने होगे तो यहां पर कितने हैं लेफ्ट साइट पे टू है उसको किसे मल्टिप्लाइब लगा का अगर ने जैनरल रेक्ष्ण लिखन से गया जरन की गाल स्काटन की चनल टू कल प्लस तू होता है लिए कि इन का जैनल सेजड्माट इसन का हून्मोला हो गया और अपने पास जो फाइनल पर्टेक्ट बनेगा वो बनेगा एंड मोल ओफ सीयो टू प्लस क्या बनेगा एंड प्लस वन मोल हमारे पास बन जाएंगे एच्टू ओक्या यह विटा जेनल जेनल रेक्शन सागी एलकें की कि इसको को कोई दिख्कत ही नहीं विटाब अब दॉटक अगर आप मॉनलो फॉर एक्जम्पल यहाँ पर एंड की वेल्यू को आप यहां पर कर दो यहां पर क्या बनेगा सी ओटू क्लस टू एच टू देखो लिखी गई ना बेट एक्विशन बैलेंस्ट है कि बताओ यार यह बात क्लियर है या नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूं यह जनरल रेक्शन है जनरल रेक्शन बैरेस्ट कैसी होगे मारे पास N की टर्म है कि एक है मोस्ट इंपॉर्टन रेक्श्न इस्में कि है माह लोग आपके पास CH4 मित्हेन है उसकी आप combustion करते हो ओटू की प्रेजंस में बट इनकंप्लीट कंबश्चन करते हो इनकंप्लीट कंबश्चन का मतलब क्या बेटा जो oxygen है न वो बहुत जादा लिमिटेड रखा हुए बहुत जादा लिमिटेड ऑक्सीजन है तो हमारे पास जो एंकंप्लीट कंबश्चन होगा तो क्या बनेगा कार्बन अब G Two प्लस वाटर और जो और जो मेरे पास कार्बन ने जो कार्बन प्लस वाटर बना तो इसको यूस्ट किया जाता है यूस्ट इन इंक बनाने में इंक की मैनूफेक्टिर में में यूज्टिन दॉर सक्टिंडकों możliे इंक ठेकें इंग बनाने में जणर्ली इसको यूस किया जाता है ये जो कारइव अनू याद रखना था जी अब नेक्स्ट आमारे पास एक चंट्रोल ऑक्सडेशन जो थर्ड टाइप और एक्शन वह शो करता है वह कंट्रोल ऑक्सडेशन एक श्रीक आप की जातरेक्शन है न वह याद करने वाले रैटने वाला थोड़ा सा पाट जादा रहता है Controlled Oxidation इस Controlled Oxidation में क्या होता है देखेगा अगर आपके पास मालो कोई मिथेन मैंने CH4 का बात कर रहा हूं अगर आपने करने दो अपके अटेशन रखा एक प्रेश्थ है कि इतना फ्रहा नहीं इतना नीकी जूपर से कर वाघी है हमारे पास बनेगा वो मिथनोल पनेगा सिस्ट्री ओएच यह निया ना मिटा जी ऑक्सडिशन कैसे है पहरे स्टार्टिंग वाले कंपॉंड में देखो कार्बन और हाइड हो रहा है तो इसका मतलब अगर मिथेन का और कि अगर हम मिथेन का ऑक्सडिशन करते हैं इसके प्रेंस में मेंगनीज ऑक्साइड मॉलीबेडनम ऑक्साइड की प्रेंस में तब हमारे पास जो प्रड़क्त बनता वह अल्डी हैड बन जाता है इतरी याद करना पड़ेगा यह काफी रटने वाला पार्ट होता है ठीक है तो यह दो रेक्शन से क्या पता लगा इससे दो रेक्शन से पता लगा जो हम लोग यूज़ कररहें हैं आ केटलिस्ट को चेंज करने से प्रड़क्ट चेंज हो रहे हैं पिटाजी डाल तो मिथेन प्लस ओटू कही रहे हैं एक इसमें कापर यूज कर लिया और एक इस में मॉली बैड़नम उक्साइड यूज कर लिया जहां पर मिथनॉल यूज कोपर यूज कि हैं मुद्धन बन रह सब्सक्राइब करता है कि डिरेक्शन को डिसाइड करता है मैं क्या बनाऊंगा तो वह डिपेंड करता है कि अब जैसे इधेन मालो सिग्ल बॉंट सीह जए है कि कि करवा रहे हैं मेंगनीज एसे डिए इसमें कि इससे विटा अपने पास क्या हुआ जो एक शीएश्री वाला गुरुप थाना यह ऑक्सिडाइज हो गया और ऑक्सुडाइज होके ये कार्बॉक्जिलिक एस्टिड में कनवार्ट हो गया कियर अजे आप जो रेक्शन लिख रहा हूं ये मॉस्ट इंपॉर्टन रेक्शन है कम्पेटिटिटिव इग्जाम्स के पॉइंट अव्यू से बेट आजे तो बहुत जादा इंपॉर्टन रेक्शन है इस रेक्शन में क्या होता है यह होता है अगर मारे पास कोई आलकेन है तो नो रीक्शन होता है है कि मतलब के इमनों इतना स्टांग और अप्शिडाजन नहीं है वह घृओ ऐयलकेन को आपशाडैस कर पाता को नहीं कर पाता क्यूंज नहीं कर पाता इसके एक एक सेप्शन है जटे एड ओन एकशन एह जरे जर देता है वह अनकान साई एलकेन विद 3 डिग्री हाइटोसन और लिए जिसके पास 3 डिग्री हाइटोसन है यह 3 डिग्री हाइटोसन और अगर अगर आप लोग के एमनों फॉर डाल दे तो तो वह वाला जो एच है माइडियर वह निकल के वह में कनवर्ट हो जाएगा वह एक एक्सेप्शन है यह एक्सेप्शन इसके टेक है मतलब जो एलकेन विद लिखलो अपने कॉपी पे जो एलकेन वीद थ्रीडिग्री हाइटोसन है वह के मैं ओकी एमनों की के मैं फॉर कि प्रेंस में जो प्रमेगनेट होता है जो हम लोगों ने पढ़ा था रिडॉक्स रेक्शन के इंदर उसके प्रेंस में ऑक्सड अपने को है जो एक प्रेंस में तो जो एक सी एस्टी वाला गुरूप आर्पार वो कि एक्सर में जो अब नेक्स चुरेक्शन हमारे पास आती है वह आते है गटा आई हुआ आइसामेराइजेशन लेक्शन पर टोटली याद करना है इसमें क्या होता है उस पर जैसे में लो इसमें आइसो मर बन जाता है जैसे सबस्कुराइब ड्रीस मेंने क्या या कोंसा एन हायट्रस एन हाइड्रस एन हाइड थे तो क्या हो जाएगा जो एन इन तो यह री उन्ज हो जाएगा ठीक है तो जो री रहेंच हो जो किया बन सकते हैं यह बन सकते इसका फॉर मुला भी पर इसका वहते हैं पर नाम तो अलग-अलग हो गया इसका नाम बन गया 2-3 प्रोपेन प्रोपे इसको बहुत है आई सुम्राइजेशन रेक्शन में आप लोगों ने एक ही कारबन को कम करना है अब जैसे देखो मेरे पास एक्जामपल आता है यह मालो मेरे पास एन है है अगर इस एन हेक्जेन को मैं एंहाइडर से एल से एल तरी के प्रेंस में हीट करता हूं तो इसका आई सुमर बन जाएगा क्या बनेगा कितने कार्बन की चेना जाएगी फाइव कार्बन रह गया वह आप नहीं हां पर भी लग सकता है और क्या पॉसिबिल्टी है फाइव क मैं पेंटें क्या हो जाएगा भी यहां सील फ्रीक्रेंस में क्या होता है आई सुमर बनते बिटा बनते और भी प्रड़ेक्ट्स मिटा माइनर पर बनेंगे और पर उन पे फोकस करने के जुरुवत नहीं में अपना काम होता है बस इसके बारें पतांवना भी एक कार्बन क को कम करके उसका एक आपको कर दीकिंश को बोलते हैं आई इस्टेशिशन डियक्षिन अपिट रहे और इसमरिजस्टेश्टेशन क्लिब में किसको यूज़ सबढ़ता हैं एंहट इंहाइडर यह को यूज़ करते हैं हाँ इसमें क्या है देखो यह अगर मेरे पास कोई भी एन एलकेन है पट एन की वैल्यू बेटा यहां पे ग्रेटर देन सिक्स होनी चाहिए ग्रेटर देन और इकॉल तो सिक्स मतलब नंबर ऑफ कार्बन एटम सिक्स या सिक्स से जाधा होने चाहिए ठीक है अगर इस एनलकेन को अगर हम लोग हीट करते हैं हीट करेंगे ठीक हीट करने के लिए हम लोग कर रहे हैं 773 करविन टेंपरेचर दे रहे हैं 10-20 एटमॉस्फिरिक प्रेशर प्रवाइड कर रहे हैं आप लोग और यहां पर जो हम लोग मेन कैटलिस्ट यूज़ करें वह कौन सा यूज़ करें वैनेडियम पेंट आक्साइड वी तूओ फाइव 2-3-2-3-1-3 रॉब हैं किसी को भी यूज़ करें और डालने में ठीक हैं और यहां पर यह आपर यूज़ करेंगे अलुमीना को भी उसके यह सकते हैं कि यह सबी कुछ करने पेना आपके पास क्या होगा यह जो एनल के इन था सीधा साधा कंपाउंड था यह एर्मेटिक बन जाएगा मतलब बेंजीन में कनवर्ट हो जाएगा और इस को हैं रिफा 29 ऑघ करने को बेंजीन में क sogen dış करना निकालने पड़ेंग either ह I don't know में सब्सक्राइब निकालेंगे असे थी lattilles को फॉर्मिशन होगा न देखो ऐसे मैं भी बिताता हूं जिसे स्पोस्ट करो मेरे पास compound है hexane यह मेरे पास hexane compound था H लगा लीजिगा बैटा N hexane अगर N hexane में सब कुछ उपर वाला डाल दूं जो चाहिए था तो hexane का पॉर्मुला क्या होता बिटा इवनेगा सी 6-14 ठीक है तो क्या हो जाएगा यह किसमें तो कितने हाइट निकल के पुलो कितने हाइट निकल के बिटा यह हाइट रोजन कितने निकले बताओ बिटेज़न के निकलने का मतलब फॉर एच्टू निकल लोगे तो क्या हो रहाए रिमॉवल ओफ हाईट वेटेजन को क्या बोलते हैं मैं टी हाइट ये इस पूलते है अब अगर मालो है हेप्टेन होता है जहां से सुनना मौस्ट इंपॉर्टेंट एन हेप्टेन होता है एन हेप्टेन ठीक है और इसमें मैं सबकुछ डाल देता तो सिक्स कार्बन का तो बेंजीन बन जाता है बन जाता है मतलब अर्म में क्यों बनेगा ही बनेगा और इसको टॉलन भी बहुत बड़ी है हर्शीन टॉलमी ठीक है तो जितना मर्जी ले लो बनेगा बेंजीन बनेगा बाक्की बेटा क्या बन जाएंगे साइड में निकल जाएंगे बाक्की साइड चेंड बना तेंगे ओके राइट नेक्स्ट आता है रियक्शन विद स्टीम कि इसकी के साथ तो क्या थेशन लिया बहुत सीम्पल सी रेक्शन एवाट डाला वाता वाट मतलर स्टीम से रियक्ट करवाया है कि अपने पार फारी नोपरेट्ट क्या बन जाएगा सीओ प्लस बन जाएगा यहां पर थी एच्ट्टू ती एच्टू का फॉरमेशन हो जाएगा त्रीक के साथ लास्ट एक्षण नहीं पारोलाइसिस रेक्षिंस यह भी इंपॉर्टेंट ईयूमेटाइजिशन भी इंपॉर्टेंट था पाईडूराइस इसे अर्पारोलाइसिस प्लस नहीं होगी देखो पाइर लेसीं बते क्या करना होता है पाइर लेसे जाफिसको बोलते क्रेकिंग पाइर लएसे और क्रेकिंग इस एक्शिं के अंदर क्या होता है अगर आपके पास कोई एक्जेन कंपाउंड को हीट कर दिया है 773 केलविन बहुत हाई टेंपरेचर पर हीट कर दिया तो यह जो हाइर एलकेन है ना वो लोर एलकेन में कंवर्ट हो जाएगा तो तूट के क्या बना सकता है वह सकता है सबस्क्राइब सब्सक्राइब क्या बन गया और बन सकता है और एक बन गया और एक बन क्योंकि आपने लिया उसको आप लोग ने हीट कर दिया तो टूट गया तो टूटने पर जो जो कंपाउंड बन सकते हैं वह बना दीजिए और यहां पर क्या बन सकता है सीट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट सब्सक्राइब तो तो गया अलग-अलग होगे फिर वो जूट रहे आपस में तो जूटके कोई भी पिना सकता है जो पॉसिबल है विट अपने पस तो आपके सामने अभी जो देखो जब उसका पाइरोलाइसी तो डिफेंट डिफेंट के पॉसिबिल्टी अपने को दिखाई दे रही है और इसको नौडाउन करने फ्रॉम एंसी आटी पे टाज़ नौडाउन फ्रॉम एंसी आटी तो एंसी आटी से इस पर्टिकुलर रियक्शन को आप लोगने डेफ कॉपी पे नौडाउन करेंगे ठीक है वह जो पैराग्राफ दिया हुए पाइरोलाइसिस के अंदर उसको आप लोगों ने अपनी कॉपी पे नौडाउन कर रहे हैं तो बताइए क्लियर बेटा यहां तक सबको क्या कहते हो डान हां जी यह गिवन है बेटा 382 पेज़ पे 382 नंबर पेज़ पे यह गिवन है अपने पास चले तो अलकें तो हो गया बेट अपना कंप्लीट अश्वाइन अपना कंप्लीट होचुका है अब आता है फीजीकल प्रॉपर्टेश के बारे माइडियर जो फीजीकल प्रॉपर्टी is है न मैं अलकें अलकीन और बंजीन सबकी फीजीकल प्रॉपर्टी एकठे एक्सप्लेंट करता हो ठीक है क्योंकि उनके प्रॉपर्टी एक दूसरे से रिजैंबल करती होती है तो इनकी जो हम लोग फिजिकल प्रॉपर्टी करेंगे वह हम लोग कंबाइन पढ़ेंगे पिटा इनके बारे में तो आपको पेज चोड़ने की जुरुषत नहीं है बाद में बेटा आप लोग इसको नोडाउन कर लेंगे जब मैं करवाँ है अब नेक्स्ट जो हम लोगों ने स्टेडी करना है वह है अलकीन के बारे में अलकेन कंप्लीट हो गया अब हमारा अलकीन आचुका है अचली थक गे विटा जी पेन एचली गले में में बहुत ज़ादा तो बोलना मुश्किल लगता है अपन लोग अब अलकीन पर पहुंच चुके हैं तो अलकीन की क्लास आज इवनिंग में रख लू मिटा एवनिंग में लगा लें और ये क्लास आज इसे अभी अपने पास यह मान के चलौ अपने पास 25 मिनेट्स पड़े हैं तो उस 25 मिनेट्स वाली क्लास को में इवनिंग में लगाता हूं तो इस पर इसना ही करना है कि आशाम को बस थोड़े टाइम के लगा लेंगे तो सभी ऑनलाइन हो जाईएगा वेटा जी कितने पर सेवन फिफ्टीन पर माइडियर सबसाथ आप लोग बिटा ऑनलाइन हो जाईएगा आठवेश तक लगाएंगे बस ज्यादा लंबी क्लास में खीचेंगे सेवन फिफ्टीन टू इट पीटा जी बस इससे जादा ले मैं आपको मैसेज कर दूगा अगर मेरा मैसेज आ गया भी क्लास मैं बहुत में सब्सक्राइब अगर मेरा मैसेज आ गया फिर तो आप लोग क्लास ऑनलाइन हो जाईएगा अगर नहीं आए इसका मतलब फिर इवनिंग वाली क्लास नहीं होगी अपने ठीक है ओके स्ट्रेंट्स इतना इसको पढ़ ले पढ़ ले आप लोग अच्छे तरहीं कैसे ठीक है अपना कंप्लीट कर ले मेटा ओके डियर जी अब